दोस्तों, आज के video में मैं आपको Omg 2 की पूरी कहानी के बारे में बताने वाला हूं। इस फिल्म का विषय क्या है, इसकी कहानी कैसी है, कलाकारों का काम कैसा है और दोस्तों सबसे बड़ी बात, क्या आप इस फिल्म को अपने पूरे परिवार के साथ देख सकते हैं? बताऊंगा सभी कुछ, आप देखते रहिए bollywood angle को। और दोस्तों, कहानी के अंत में मैं आपसे फिल्म से जुड़े कुछ सवाल पूछूंगा, इसलिए ध्यान से सुनना और समझना। तो चलिए दोस्तों, अब हम कहानी को शुरू करते हैं।
दोस्तों, जिसकी वजह से मैं ये फिल्म देखने की सोच रहा था, इस फिल्म में वैसा कुछ भी नहीं दिखाया गया है। इस फिल्म में अक्षय कुमार की एंट्री ना के बराबर ही देखने को मिलती है। दूसरा, जो ओ माय गॉड का पहला भाग था, उस फिल्म को देखते हुए लोगों में ये जिज्ञासा बनी रहती थी कि आगे फिल्म में क्या होगा, और उस फिल्म में बाकी के कलाकारों की एक्टिंग भी बेहतरीन थी। और सबसे खास बात, इस फिल्म में आपको धीमापन दिखाई देगा। तो दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं इस फिल्म की कहानी के बारे में। दोस्तों, इस फिल्म की कहानी में पंकज त्रिपाठी यानी कांति शरण का एक लड़का है जिसका नाम विवेक है, जो कि स्कूल में पढ़ता है और वो अपने लिंग यानी पेनिस के साइज को बढ़ाने के लिए एक साथ तीन गोलियां खा लेता है, जिसकी वजह से वो चक्कर खाकर गिर जाता है और इसी वजह से उसे डॉक्टर के पास ले जाना पड़ता है, क्योंकि विवेक को लगता था कि वायग्रा खा लेने से लिंग का साइज बड़ा होता है, जबकि असल में ये दवा लिंग में तनाव यानी कसावट लाती है। और विवेक को ये बात पता लग जाती है कि, कि इस बात के बारे में उसके पिता जान चुके हैं, इसीलिए विवेक ना तो किसी से ढंग से बात करता है और ना ही अपनी पढ़ाई। और ये बात वास्तविक भी है। आप जरा सोचिए, किसी बच्चे को हस्तमैथुन करते हुए उसका पिता पकड़ ले तो वो बच्चा जिंदगी भर अपने बाप के सामने सर नहीं उठा पाएगा। और कमाल की बात तो ये है कि इसे सत्तर प्रतिशत लोग करते हैं और इसमें औरत भी पीछे नहीं है, उनका आंकड़ा तो चालीस प्रतिशत के बाहर है। और कांति शरण को इस बात का पता लगने के बाद कि उसका लड़का हस्तमैथुन करता है, तो वो ये जानने के लिए कि ये सब उसे किसने सिखाया, कांति शरण लड़के के दोस्त से मिलता है, जो कांति शरण को बताता है कि क्लास के लड़कों ने ही उसे ये सब करने के लिए भड़काया था, जिस वजह से उसने अपने लिंग के साइज को बड़ा करने के लिए रात भर गूगल को छानने में लगा रहता था, क्योंकि विवेक को लगता था कि साइज की वजह से ही लड़की ने उसे रिजेक्ट कर दिया है और कोई और लड़की उसे रिजेक्ट ना कर दे, इसीलिए अब उसे किसी भी तरह अपने लिंग के साइज को बढ़ाना होगा। और इसी के लिए वो बायोलॉजी के टीचर से भी पूछता है, मगर वो उसे कोई जवाब नहीं देते। और इसी चक्कर में वो अपने लिंग के साइज को बढ़ाने के लिए हर रोज स्कूल के बाथरूम में जाकर हस्तमैथुन करता था। और जब इससे बात नहीं बनती तो वो बाजार में बिकने वाले तेल खरीद लाता है, लेकिन उससे भी कुछ नहीं होता। फिर वो शक्तिमान नाम के क्लिनिक में जाता है, मगर उससे भी कुछ नहीं होता। दोस्तों, एक बात बता दूं कि ये सब वास्तविक जीवन में भी होता है। लोग इसके साइज को बढ़ाने के लिए पागल रहते हैं और गुमराह होने की वजह से या जानकारी के अभाव में इन फालतू के चक्कर में पड़ जाते हैं और उनका जीवन बर्बाद हो जाता है। अब फाइनली साइज को बढ़ाने के लिए विवेक वायग्रा की गोली ले लेता है। जब उसका साइज नहीं बड़ा होता तो वो दूसरी गोली लेता है और इस तरह से वो तीन गोली खा लेता है और इस चक्कर में उसे डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। अब विवेक जो बाथरूम में जाकर हस्तमैथुन करता था, उसकी ये video स्कूल के अध्यापकों को मिल जाती है, इसलिए महेश्वरी यानी अरुण गोविल उसे अपने स्कूल में पढ़ने से मना कर देते हैं और अपनी इसी परेशानी को दूर करने के लिए पंकज त्रिपाठी यानी शांति भगवान को पुकारता है और फिर यहीं पर एंट्री होती है अक्षय कुमार की, जो भगवान शिव के रोल में है। अब विवेक के वीडियो के बारे में सभी को पता चल जाता है, इसीलिए कांति शरण अपने परिवार समेत वहां से चले जाने का फैसला लेता है। अब जैसे ही वो रेलवे स्टेशन पर पहुंचता है, अक्षय उसे समझाते हैं कि यहाँ से भागने से क्या सब कुछ ठीक हो जाएगा, क्या वहाँ पर लोग नहीं बसते, और जो विवेक ने किया है उसका जिम्मेदार स्कूल है और वो सब हैं जिसने उसे इस बारे में सही से नहीं बताया, और अगर तुम्हारी जगह मैं होता तो मैं उन्हें कोर्ट में घसीटता और मानहानि का दावा ठोक देता और उनसे माफी भी मंगवाता। बस इसी बात पर कांति शरण इन सभी के लिए नोटिस भिजवा देता है। अब कोर्ट में उन सभी को हाजिर होना पड़ता है जिनकी नकली दवाइयों की वजह से विवेक को स्कूल से बाहर निकाला गया था। यहाँ दिक्कत वाली बात ये थी कि विवेक के केस को कोई लेना नहीं चाहता था, इसीलिए पंकज त्रिपाठी यानी कांति शरण खुद इस केस को लड़ते हैं। अब जो दूसरा वकील है यानी यामी गौतम, जो इसी बात को कहती है कि इनका बेटा स्कूल में हस्तमैथुन करने जैसे शर्मनाक हरकत करते हुए पकड़ा गया है। बस इसी बात को कांति शरण सही साबित करने में लगे होते हैं और दावा करते हैं कि बच्चे ने जो भी किया है वो अज्ञानता, जिज्ञासा और लोगों के बहकावे में आकर किया है। अगर उसे ठीक से शिक्षा मिली होती तो वो ऐसी हरकत नहीं करता और न ही कोई उसे उकसाकर उसका वीडियो बनाता। इस चक्कर में विवेक घर से निकल नहीं पाता है और न ही कोई उससे ठीक से बात करता है। अब यामी गौतम यानी कामनी कहती है कि पूरे हिंदुस्तान में कोई भी ऐसा स्कूल नहीं है जहां ये सब सिखाया जाता हो कि मास्टरबेशन यानी हस्तमैथुन कैसे किया जाए। इसके जवाब में कांति शरण चरक संहिता, कामसूत्र जैसी किताबों का हवाला देकर कहता है कि इनमें कहीं नहीं लिखा है कि हस्तमैथुन करना गलत है और इस तरह कोर्ट में काफी बहस होने के बाद कांति शरण के केस को एक्सेप्ट कर लिया जाता है। अब पहली सुनवाई में ही विवेक को कटघरे में लाकर पूछा जाता है कि जो स्कूल के बाथरूम में तुमने किया, क्या उसके जिम्मेदार वो स्कूल है? लेकिन वो शर्म के मारे जवाब नहीं दे पाता और वहां से चला जाता है। फिर अक्षय कुमार को दिखाया जाता है जो कांति को सलाह देता है कि वो बोलो जो सुनने में अच्छा लगता हो। अब अगली सुनवाई में विवेक की बहन को बुलाया जाता है और उससे पूछा जाता है कि इस वीडियो में जो तुम्हारा भाई कर रहा है ये क्या है। दरअसल कामनी ये सोच रही थी कि वो जवाब दिए बिना ही चली जाएगी और केस को रफा दफा कर दिया जाएगा, मगर जैसा कि कांति ने उन्हें भी समझाया था कि वो बोलो जो सुनने में अच्छा लगे, इसलिए वो लड़की कहती है कि इस दृश्य से ये पता चलता है कि कोई युवा बड़े ही गोपनीय तरीके से परस्पर अपने हाथों से अपनी काम उत्तेजना का मर्दन कर रहा है और इसे संतुष्टि हेतु सभी करते हैं। जवाब सुनकर सभी चौंक जाते हैं, पर उसका जवाब एकदम सही था। इसके बाद भी कोर्ट में काफी बहस होती है और फिर कामनी एक सेक्स वर्कर यानी जो औरत धंधा करती है उसे बुलाती है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह थी कि वो औरत उसी स्कूल के किसी बच्चे की माँ थी जिसमें विवेक भी पढ़ता था। अब कामनी कहती है कि जिस स्कूल में बाकी सभी बच्चे पढ़ते हैं उसी स्कूल में एक सेक्स वर्कर का लड़का भी पढ़ता है, यानी आप बाहर क्या करते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप स्कूल में कामयाब हों इसका ख्याल स्कूल रखता है। अब इसके आगे कांति कुछ बोल नहीं पाता।
और इसके बाद फिर अक्षय की एंट्री होती है, जो कांति को समझाता है कि जब तक सवाल नहीं करोगे तब तक जवाब कैसे मिलेंगे। अब कांति समझ जाता है कि उसे किससे सवाल करने हैं। अब कांति उसी सेक्स वर्कर से एक मूर्ति को दिखाकर पूछता है कि क्या ये वाले आसन आपको आते हैं, तो वो हाँ कह देती है। फिर कांति पूछता है कि ये आपको किसने सिखाया, तो वो बताती है कि ये उसे किसी दीदी ने सिखाया। अब कांति पूछता है कि ये आसन तुम्हें क्यों सिखाया गया, तो वो कहती है कि ताकि लोगों को खुशी मिल सके। अब कांति पूछता है कि क्या कभी तुम्हें भी खुशी मिलती है या तुम्हें भी थोड़ा बहुत सुख मिलता हो ये सब करके? फिर वो औरत कहती है कि लोग अपनी खुशी के लिए हमारे पास आते हैं, ना कि हमारी खुशी के लिए। और उन लोगों को औरत के शरीर और मन के बारे में क्या पता, वो केवल हमें नोचने के लिए आते हैं और जो कुछ नहीं कर पाते वो केवल रोने के लिए आते हैं। अब कांति पूछता है कि अगर उन्हें औरत के मन और शरीर के बारे में ये सब उन लोगों को बताया गया होता तो आपको कोई परेशानी नहीं होती? तो फिर वो औरत कहती है हाँ शायद नहीं होती। अब कांति उस औरत को प्रणाम करता है क्योंकि वो औरत अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। फिर इसी तरह से तेल बेचने वाले को और फिर उस डॉक्टर को और उसके बाद उस मशीन वाले को बुलाया जाता है जो बाजार में अपना माल बेचने के लिए लोगों में गलत जानकारी देते हैं और धन कमाते हैं। तो कुल मिलाकर ये सभी इस बात को स्वीकार कर लेते हैं कि यदि बच्चे को स्कूल से ही इसके बारे में बताया गया होता तो वो इन चक्करों में पड़ता ही नहीं और न ही उसे हस्तमैथुन की लत लगती। और इसके बाद ये बात सामने आती है कि यदि इस तरह की शिक्षा स्कूलों में दी जाने लगी तो जो थोड़ी बहुत शर्म बची है, जो लिहाज बचा है, वो भी खत्म हो जाएगा। अब इस बात का जवाब देने के लिए कांति कहता है कि 88% इंटरनेट यूजर ने केवल इन्हीं चीजों को खोजा है, तो ये है हमारा सभ्य समाज। और भारत जैसे देश में 18 वर्ष से कम लड़के और लड़कियों के साथ यौन शोषण होता है। और कमाल की बात यह है कि उन्हें इस बारे में कुछ पता ही नहीं होता, क्योंकि उन्हें इस बारे में कभी जानकारी नहीं दी गई होती। और भारत में 96% पुरुष और 76% औरतें हस्तमैथुन करती हैं। कांति शरण की इतनी सारी दलीलें के बाद जनता भी कांति को सपोर्ट करने लगती है, लेकिन स्कूल के अध्यापक अपनी बदनामी को छुपाने के लिए कांति को फंसाने के वास्ते उसे 1 करोड़ रुपए देने के लालच में उससे 1 करोड़ रुपए का चेक साइन करा लेते हैं। और फिर कांति अपने बच्चों की पढ़ाई के लिए इस चेक पर साइन कर देता है। और जैसे ही कांति सड़क पर जा रहा होता है उसकी दुर्घटना में मौत हो जाती है। लेकिन एक बार फिर अक्षय की एंट्री होती है जो उसे समझाते हैं कि जब मैं आ गया था तो तुमने अपनी दुर्बुद्धि लगाकर सब कुछ चौपट क्यों किया। ये सुनकर कांति उनके पैर पकड़कर रोने लगता है। फिर अक्षय उसे वही चेक वाला वीडियो दिखाते हैं जिसमें वो जज के सामने कह रहे होते हैं कि कांति शरण ने ये सब शिक्षा का बहाना बनाकर हमसे पैसे ऐंठने के लिए किया था। इसके बाद लोग मैदान में वकालत को सुनना चाहते थे, इसीलिए सभी लोग वहां पर इकट्ठा होते हैं और वहीं पर कांति भी आ जाता है। अब कामनी कहती है कि इन्होंने एक करोड़ रुपए लेकर केस को विड्रॉ किया है। फिर कांति कहता है कि इन्होंने मुझे एक करोड़ रुपए का लालच देकर साइन कराया है और इनका चेक मैंने अभी तक बैंक में नहीं डाला है। फिर काफी बहस के बाद कांति 1835 में लिखी गई एक किताब के बारे में बताता है, जिसमें लिखा होता है कि जब लॉर्ड मैकाले नाम का एक अंग्रेज भारत आया था तो उसने अपनी अंग्रेजी सरकार को एक रिपोर्ट भेजी जिसमें लिखा था कि अगर भारत को गुलाम बनाना है तो इनकी सांस्कृतिक धरोहर, इनकी शिक्षा पद्धति और इनके गुरुकुलों को नष्ट करना होगा। और इन्हीं गुरुकुलों में कामशास्त्र को भी पढ़ाया जाता था और उन्होंने ये सब यहाँ पर बंद करा दिया। और इसमें दुख की ये बात है कि आज़ादी मिलने के बाद भी इन्हें फिर से नहीं पढ़ाया गया। हमारी शिक्षा पद्धति को उन्होंने पूरे यूरोप में पढ़ाया और मॉडर्न बन गए और हम यहाँ पर आपस में लड़ रहे हैं कि कौन सही है और कौन गलत। इसके बाद कामनी विवेक से पूछती है कि जो स्कूल बाथरूम में तुमने किया क्या वो सही था? तो विवेक मना कर देता है, लेकिन विवेक आगे कहता है कि हस्तमैथुन गलत नहीं था, लेकिन जिस जगह किया वो गलत था। अब कामनी कहती है कि हस्तमैथुन पाप है। इस बात पर वहीं पर खड़ा एक लड़का कहता है कि हस्तमैथुन कोई पाप नहीं है और मैं खुद भी हस्तमैथुन करता हूँ। और पता चलता है कि वो उसी जज का बेटा है जो इस मुकदमे का आज फैसला सुनाने वाला है। इसके बाद एक एक करके सभी हाथ ऊपर उठाते हैं और वो सब भी स्वीकार करते हैं कि वो भी हस्तमैथुन करते हैं। इसके बाद विवेक कामनी से पूछता है कि मुझे आप ही बता दो कि मैडम, मुझे ये सब कौन समझाएगा कि सेक्स करने से कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं, बिना सुरक्षा के यौन संबंध कितना खतरनाक हो सकता है और अनचाहे गर्भ के बारे में मुझे कौन बताएगा। इतना कहने के बाद कामनी समझ चुकी थी कि यौन शिक्षा के बारे में जानना बच्चों के लिए उतना ही जरूरी है जितना कि बड़ों के लिए, और कई बार तो बड़ों को भी इस बारे में कुछ नहीं पता होता क्योंकि इस विषय में उन्हें कभी पढ़ाया ही नहीं जाता। इसके बाद जज अपना फैसला देते हुए कहता है कि कोर्ट ये मानता है कि विवेक की इस हालत के लिए Sarvodaya international school education board इसके लिए जिम्मेदार है और ये कोर्ट एजुकेशन बोर्ड को ये आदेश देता है कि इस तरह की शिक्षा के लिए सिलेबस में सुधार किए जाएं। और इस तरह कांति इस केस को जीत जाता है और जो मानहानि के लिए कांति ने ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये और इक्यावन रुपये तय किए थे वो भी उन्हें मिल जाते हैं, जिसे वो अक्षय यानी भोले को दे देता है। और फिर भोले ये कहकर वहां से चले जाते हैं कि अगला भक्त उनकी राह देख रहा है, यानी हो सकता है कि अगले ही कुछ वर्षों में आपको इस फिल्म का अगला भाग भी देखने को मिल जाए। दोस्तों, इस फिल्म में मुझे सबसे खास ये लगा कि लिंग और योनि जैसे शब्दों को भी हमें वैसे ही स्वीकारना चाहिए जैसा कि शरीर के दूसरे अंगों के नाम हम स्वीकारते हैं, लेकिन जैसे ही कोई इन्हें बोलता है हम एकदम से चौकन्ने हो जाते हैं कि सामने वाले ने ये क्या कह दिया। और इसी मानसिकता की वजह से इस तरह के विषय को अभी तक भारत में किसी भी स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता। लेकिन जैसा कि फिल्म में बताया गया है कि अंग्रेजों के शासन काल से पहले जब भारत में गुरुकुल हुआ करते थे तो उनकी शिक्षा पद्धति में यौन शिक्षा भी हुआ करती थी, लेकिन देश को गुलाम बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ की शिक्षा पद्धति को ही बदला गया। दोस्तों, इस फिल्म के बारे में आपके क्या विचार हैं? क्या इस तरह की यौन शिक्षा बच्चों को दी जानी चाहिए? क्या उन्हें ये पता होना चाहिए कि कोई उनके साथ सेक्स एक्टिविटी तो नहीं कर रहा है?
दोस्तों, जो कुछ भी आप इस बारे में कहना चाहेंगे अपनी राय हमें जरूर बताइएगा। और दोस्तों, अगर आपको आने वाली फिल्मों की नोटिफिकेशन चाहिए या फिर ऐसे ही फिल्मों की पूरी कहानी सुनना आपको पसंद है तो आप इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें और घंटे के बटन को भी जरूर दबा दें। मुझे आशा है कि आप घंटे से मेरा मतलब समझ ही गए होंगे। तो दोस्तों, हम मिलेंगे किसी नई फिल्म की नई कहानी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, शब्बा खैर।